Hello everyone, welcome to my channel. तो हम लोग सॉल्व कर रहे थे Worksheet 2 के questions को, और पिछले वीडियोज में ना हम लोगों ने सॉल्व कर लिया था क्वेश्चन नंबर 5 तक, और इसके आगे के जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 6 उसको हम लोग आज सॉल्व करेंगे इस वीडियो में। और उस वीडियो का लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आ तो फिर आप आई बटन को क्लिक कीजिए, यहाँ से भी आपको वीडियो का लिंक मिल जाएगा। तो चलिए हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 6 का फर्स्ट से। तो फर्स्ट नंबर क्वेश्चन में हम लोग को क्या करना है, सिंप्लीफाई करना है, और ये बिल्कुल सिंपल है, आप देख लीजिए। केवल हमको क्या करना है, जो डेनोमिनेटर्स हैं उसका एलसीएम लेना है। तो डेनोमिनेटर में क्या क्या है, 5 है और 15 है और 20 है। तो एक ऐसा नंबर चूज कीजिए जो इन तीनों नंबर से डिवाइड हो जाए और वो छोटा से छोटा हो। ओके, तो वो नंबर क्या हो सकता है, तो वो नंबर है अपना 60, जो कि तीनों से डिवाइड हो जाता है। ओके, तो आइए हम यहाँ पे क्या नोट कर लेंगे। पहले तो नोट किए 60, अपना एलसीएम हो गया। आप यहाँ पे एलसीएम लेके देख सकते हैं, अपना 60 आएगा। ओके, तो अभी हमको क्या करना पड़ेगा, 5 से डिवाइड करना पड़ेगा। 60 को कितना आएगा, 12 टाइम में चला जाएगा। तो 12 हम नोट किए और हमारे पास माइनस फोर पहले से है, ये हम यहाँ पे नोट कर दिए। फिर हमारे पास माइनस है, माइनस को नोट किए। 15 से डिवाइड किए 60 को क्या आएगा, 4 आ जाएगा। ओके, 4 नोट किए और यहाँ पे हमारे पास क्या है, 3। ठीक है, फिर यहाँ पे प्लस का साइन देंगे। 20 से डिवाइड किए 60 को कितना आएगा, 3। 3 से 7 को मल्टीप्लाई कर लीजिए। ओके, अब चलिए नेक्स्ट स्टेप। तो यहाँ पे 12 फोर जा क्या हो गया, आप देख लीजिए 48 होगा। तो हम यहाँ पे क्या नोट कर लेंगे, 48, और ये माइनस और ये प्लस, तो माइनस में आएगा। फिर यहाँ पे 4 थ्री जा क्या होता है, 12, और ये माइनस में आएगा। फिर यहाँ पे प्लस हमारे पास क्या होगा, 21। अभी हमारे पास डेनोमिनेटर में क्या है, 60। चलिए हम अब क्या करते हैं, जो माइनस में है उसको एक साथ ऐड करेंगे। तो यहाँ पे हमारे पास माइनस में 48 और माइनस में 12, दोनों को ऐड कर लेते हैं और साइन हम देंगे माइनस का, तो ये हमको क्या देगा, 60, और यहाँ पे प्लस क्या हो गया, 21 डिवाइड बाय 60। अब देखिए हमको क्या करना पड़ेगा, एक नंबर आ गया हमारा प्लस में और दूसरा आ गया माइनस में। तो जब इस तरह का सिचुएशन होता है तो हम लोग क्या करते हैं, डिफरेंस निकालते हैं। तो 60 और 21 का डिफरेंस लेंगे तो क्या मिलेगा हमको, 39 मिल जाएगा। ओके, और यहाँ पे चूँकि, अ, न्यूमेरिकल वैल्यू की बात करें तो 60 ज़्यादा है और वो माइनस में है, इसलिए हमको यहाँ पे माइनस पुट करना पड़ेगा। तो हो गया हमारा minus thirty nine upon sixty. Okay, आप देख सकते हैं 3 के टेबल से ये डिवाइड हो जाएगा, तो आप इसको डिवाइड कर सकते हैं। तो आप देखेंगे यहाँ पे आपको क्या मिल जाएगा ना, 13 मिल जाएगा माइनस में, और यहाँ पे आपको मिल जाएगा 20। तो आपका आंसर फाइनली क्या आ जाता है, आपका आंसर आता है minus thirteen upon twenty. Okay, इस तरह से हमने यहाँ पे सिंप्लीफाई कर लिया इसको।
तो क्वेश्चन नंबर सेकंड की बात करते हैं हम लोग। यहाँ पे देखिए ये हमारे दिए हुए हैं नंबर्स, ओके, इसको हमको सिंप्लीफाई करना नहीं ऐड करना है। तो हम लोग क्या करेंगे, अभी डिनोमिनेटर को पॉजिटिव कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमारे पास क्या है, नेगेटिव है। तो पहले हम यहाँ पे नोट कर लेते हैं minus five upon thirteen, okay. फिर हम नोट करेंगे minus minus three upon twenty six, और फिर ये माइनस, ये जो माइनस साइन है इसको आप नोमिनेटर में ले लीजिए, minus nine upon fifty two, ठीक है। अब हमारे पास क्या होगा अगला स्टेप, हम थर्टीन, ट्वेंटी सिक्स और फिफ्टी टू का एलसीएम लेंगे। तो एलसीएम एक ऐसा नंबर लेना है जो आ, ये तीनों नंबर से डिवाइड हो जाए और छोटा से छोटा हो। तो ये नंबर हमारे पास क्या है ना, फिफ्टी टू है। फिफ्टी टू तीनों नंबर से डिवाइड हो जाएगा और वो सबसे छोटा है, ओके। तो एलसीएम आ गया बड़ा ही ईजिली। अब थर्टीन से डिवाइड कीजिए फिफ्टी टू को कितने टाइम्स में आएगा, फोर टाइम्स में आएगा। फोर आप यहाँ पे नोट कर लीजिए और आपके पास यहाँ पे माइनस फाइव पहले से है, ठीक है। अभी देखिए ट्वेंटी से आप फिफ्टी टू को डिवाइड कीजिए, टू टाइम्स में चला जाएगा, तो टू आप यहाँ पे नोट कर लीजिए, माइनस साइन दिया और ये माइनस थ्री आपके पास पहले से है, आप इसको मल्टीप्लाई में यहाँ पे नोट कर लीजिए। अभी देखिए माइनस का साइन आप दे दिए फिर से, और फिफ्टी टू को फिफ्टी टू से डिवाइड किए वन आ गया, और यहाँ पे आपके पास क्या है ना, माइनस नाइन है, आप उसको अंडर ब्रैकेट रख लीजिए। अब अगला स्टेप क्या हो जाएगा, देखिए फाइव फोर जा ट्वेंटी हो गया, एक माइनस में दूसरा प्लस में तो माइनस हो गया, टू थ्री जा क्या हो गया सिक्स, एक माइनस दूसरा भी माइनस, तो माइनस माइनस क्या हो गया प्लस, ओके। फिर यहाँ देखिए माइनस और माइनस हमको क्या मिल जाएगा प्लस वन नाइन जा नाइन। ये बड़ा ही सिंपल है और ये इसको हम क्या कर सकते हैं, बस ऐड कर लेंगे, हमारा आंसर आ जाएगा, ओके। तो अभी हम क्या करेंगे, हमारे पास माइनस में ट्वेंटी है और ये देखिए नाइन प्लस सिक्स हमको क्या देगा, फिफ्टीन देगा। दोनों सेम साइन में है इसलिए दोनों को ऐड कर लिए। और आप देखिए यहाँ पे हमको डिफरेंस लेना पड़ेगा, तो ये है माइनस में ट्वेंटी और प्लस में फिफ्टीन, इसका डिफरेंस लेंगे तो फाइव आएगा। और चूँकि न्यूमेरिकल वैल्यू माइनस जो कि ट्वेंटी है उसका ज़्यादा है तो हम यहाँ पे माइनस पुट कर लेंगे और ये हमको क्या मिल जाता है फाइव अपॉन फिफ्टी टू। चूँकि इसमें कोई कॉमन फैक्टर नहीं है तो ये हमारा आंसर हो जाता है, ओके। तो थर्ड नंबर क्वेश्चन देख लें हम लोग। तो यहाँ पे हमारे पास ट्वेल्व, ट्वेंटी फोर, ट्वेल्व और एटीन का क्या चाहिए हमको, एलसीएम चाहिए। तो ये हमको क्या देगा आप बताइए। एलसीएम लेने के लिए आपको आता है एक ऐसा नंबर चूज कीजिए जो तीनों नंबर से डिवाइड हो जाए। तो आप फोर्टी, आप ट्वेंटी फोर से देखिए, ट्वेंटी फोर का टेबल लीजिए तो ट्वेंटी फोर वन जा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर हो जाए क्या हो गया फोर्टी एट, ओके। और अभी फोर्टी एट आपका ट्वेल्व से तो डिवाइड हो रहा है लेकिन एटीन से डिवाइड नहीं हो रहा है, मतलब आपको आगे जाना पड़ेगा, ओके। तो आप सेवेंटी टू में जाते हैं तो सेवेंटी टू में आपका क्या होगा, ये तीनों नंबर से डिवाइड हो जाएगा, तो आपका जो एलसीएम होगा वो क्या हो जाएगा, सेवेंटी टू हो जाएगा। इस तरह से हम एलसीएम यहाँ पे बड़े ही ईजिली ले सकते हैं। आप ट्वेंटी फोर का टेबल्स आप थ्री टाइम्स पढ़ेंगे तो आपको क्या मिल जाएगा सेवेंटी टू। तो यहाँ पे आप थ्री नोट करेंगे और यहाँ पे सेवन पहले से है, ठीक है। फिर प्लस साइन दे दीजिए। ट्वेल्व का टेबल आप कितने टाइम्स पढ़ेंगे ताकि आपको सेवेंटी टू मिल जाएगा, तो ये सिक्स टाइम में जाएगा। ओके, तो आप यहाँ पे सिक्स नोट कर लीजिए और फाइव आपके पास पहले से है, माइनस कर लीजिए। आप यहाँ देखिए एटीन से डिवाइड कर रहे हैं सेवेंटी टू को कितने टाइम्स में जाएगा, तो ये फोर टाइम्स में जाएगा, आप फोर नोट कर लीजिए। और यहाँ पर आपके पास क्या है, इलेवन पहले से आप मल्टीप्लाई कर लीजिए, आपको आंसर तुरंत आ जाएगा। आप देख लीजिए थ्री और सेवन को मल्टीप्लाई कीजिए क्या मिलेगा, ट्वेंटी वन, और ये सिक्स प्लस सिक्स और फाइव को मल्टीप्लाई किए थर्टी, और यहाँ पे फोर्टी फोर मिलने वाला है, और ये हमारा डिनोमिनेटर में सेवेंटी टू। ओके, अब हम क्या करेंगे, ये दोनों प्लस में है, इसको एक साथ ऐड कर लेंगे। तो थर्टी और ट्वेंटी वन को हम ऐड किए तो फिफ्टी वन मिल गया, और यहाँ पे माइनस में फोर्टी फोर रहेगा और डिवाइड बाय सेवेंटी टू। अब देखिए हमारा अगला स्टेप क्या होता है। यहाँ पे fifty one minus forty four हम करेंगे तो हमको मिल जाएगा यहाँ पे सेवन, तो सेवन अपॉन सेवेंटी टू। अब दोनों में कोई कॉमन फैक्टर नहीं है तो हमारा ये फाइनल आंसर यहाँ पे हो जाता है। ओके, तो फोर्थ नंबर क्वेश्चन भी हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। एलसीएम क्या आ गया, थर्टी आ गया, और थर्टी से थर्टी को डिवाइड किए तो वन टाइम्स में जाएगा। वन से मल्टीप्लाई किए इलेवन को तो माइनस इलेवन जो कि माइनस में है तो माइनस मिलेगा हमको। यहाँ पे माइनस पुट करेंगे, फिफ्टीन से डिवाइड किए थर्टी को टू टाइम्स में गया, टू से एट को मल्टीप्लाई किए सिक्सटीन, और यहाँ पे प्लस देंगे, सिक्स से डिवाइड किए थर्टी को फाइव मिल गया, फाइव से सेवन को मल्टीप्लाई किए क्या आ गया, थर्टी फाइव आ गया। ओके, फाइव से अब यहाँ देखिए माइनस साइन है और ये प्लस साइन है, आपको क्या देगा, माइनस देगा, मल्टीप्लाई होगी। फाइव से डिवाइड किए थर्टी को सिक्स, सिक्स से टू को मल्टीप्लाई किए ट्वेल्व। अब चेक कीजिए कि यहाँ पे माइनस में कौन कौन है, तो माइनस में आपका इलेवन है, माइनस में सिक्सटीन है और माइनस में ट्वेल्व है। इसको आप एक साथ पहले ऐड कर लीजिए, तो ऐड करने के बाद क्या आएगा उसको आप यहाँ पे नोट कर लीजिए। तो देखिए ये टू प्लस सिक्स क्या हो गया, eight, eight plus one nine, तो नाइन नोट किए, one plus one plus one three, तो आप यहाँ थ्री नोट कर लीजिए, ये माइनस में रहेगा और आपके पास क्या है थर्टी फाइव यहाँ पे प्लस में है, और ये हमारे पास क्या हो गया थर्टी। अब हम क्या करते हैं ना, यहाँ पे ऐड डिफरेंस लेते हैं, क्योंकि एक नंबर हमारा क्या है ना, एक नंबर हमारा है माइनस में, दूसरा नंबर है प्लस में, तो हम डिफरेंस लेंगे। तो डिफरेंस हमारा क्या आएगा वो चेक करिए। तो डिफरेंस हमको यहाँ पे मिलता है माइनस फोर का, और ये हमारे पास माइनस में इसलिए क्योंकि बड़ा नंबर जो है वो हमारा क्या है ना माइनस में, इसलिए माइनस लिए हैं, और डिवाइड बाई थर्टी। अब आप देख सकते हैं टू से अपना ये डिवाइड हो जाएगा, तो ये टू टू जा फोर और यहाँ पे हमको मिल गया फिफ्टीन टू जा थर्टी, तो हमारा आंसर क्या आ गया minus two upon fifteen. Okay, ये हमारा फाइनल आंसर आ जाता है। चलिए इस तरह से तो अपना simplification six number question complete हो गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं सेवन नंबर।
तो क्वेश्चन नंबर सेवन में हम लोगों को क्या करना है, वैल्यू निकालना है किसके लिए, x माइनस वाई के लिए और फिर y माइनस एक्स के लिए, ठीक है। तो हम निकाल लेते हैं और यहाँ पे x और y हमको क्या रखना है वो बता दिया गया है। X के जगह हमको रखना है टू अपॉन थ्री और y के जगह रखना है फाइव अपॉन नाइन, ओके। और कहा गया है क्या ये दोनों इक्वल है, आर दिया इक्वल, क्या दोनों वैल्यू जो आप निकालेंगे वो सेम आएंगे। तो आइए हम लोग चेक करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग नोट कर लेते हैं यहाँ पे x माइनस वाई। तो x माइनस वाई का क्या वैल्यू आता है ये चेक करते हैं। तो x का वैल्यू कितना लेना है, टू अपॉन थ्री, तो टू अपॉन थ्री पुट कर लिए। और y का वैल्यू क्या लेना है, five upon nine, five upon nine put कर लिए। चलिए अभी हमको क्या करना पड़ेगा, थ्री और नाइन का एलसीएम, तो ये ऑब्वियस है हम लोग को नाइन मिलेगा। थ्री से नाइन को डिवाइड किए, थ्री टाइम्स पे जाएगा तो थ्री और यहाँ पे टू अपना पहले से तो मल्टीप्लाई किए सिक्स, ओके। नाइन से नाइन को डिवाइड किए वन टाइम्स में चला गया और वन से फाइव को मल्टीप्लाई कर लिए तो फाइव, सिक्स माइनस फाइव किए तो वन, वन अपॉन नाइन, ये तो हमारा आ गया क्या, एक्स माइनस वाई। अब हम यहाँ पे देख लेते हैं हमारे पास क्या है, एंड वाई माइनस एक्स क्या मिलता है। तो y का वैल्यू हमारे पास है five minus five upon nine और x का वैल्यू है टू अपॉन थ्री, तो पुट कर लिए। फिर से हमारा सेम एलसीएम आने वाला है, यहाँ पे हमको मिलने वाला है फाइव और यहाँ पे हमको मिलने वाला है सिक्स, ओके। तो ये हमको क्या देगा, डिफरेंस लेंगे तो माइनस वन अपॉन नाइन। तो आप देखिए एक हमारा आता है प्लस में, एक हमारा आता है माइनस में, तो क्या दोनों इक्वल है? नहीं, दोनों इक्वल नहीं है, ओके। तो हम लोग यहाँ पे नोट कर देंगे no they are not equal, ये हमारा फाइनल आंसर हो जाता है। तो क्वेश्चन नंबर एट भी सेम है, ओके। हमको यहाँ पे वैल्यू निकालना है और क्या ये दोनों वैल्यू इक्वल है ये हमको चेक करने हैं। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे नोट कर लेते हैं x और x माइनस वाई है, ओके, x माइनस वाई और इसमें हमको z को बाद में माइनस करना है। तो आइए हम वैल्यू को पुट करते हैं। तो x का वैल्यू दिया हुआ है वन अपॉन टेन और माइनस वाई का वैल्यू दिया हुआ है minus three upon five, okay. और इसको हम अंडर ब्रैकेट रखेंगे और फिर हम माइनस करेंगे सेवन अपॉन ट्वेंटी। तो यहाँ पे सबसे पहले हमको क्या करना पड़ेगा ना, ये जो ब्रैकेट के अंदर दे रखा है पहले इसको सॉल्व करना पड़ेगा, ओके। तो आइए यहाँ पे हम सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं टेन है और फाइव है, तो इसका एलसीएम हमको क्या मिल जाएगा, टेन मिल जाएगा। टेन से टेन को डिवाइड किए वन, वन से वन को मल्टीप्लाई किए वन, माइनस और माइनस मल्टीप्लाई होकर प्लस दे देगा हमको यहाँ पे। फाइव से टेन को डिवाइड किए टू, टू से थ्री को मल्टीप्लाई किए सिक्स। अभी ब्रैकेट हम रखेंगे यहाँ पे और हमको करना है minus seven upon twenty. Next step में हमको क्या मिल जाएगा, वन प्लस सिक्स हमको मिल जाता है सेवन और ये टेन रह गया और यहाँ पे ब्रैकेट अब ब्रैकेट यहाँ पे ब्रेक हो चुका है। ओके, अब हम लिखेंगे minus seven upon twenty. Clear. अब हमको क्या करना पड़ेगा, टेन और ट्वेंटी का एलसीएम लेना पड़ेगा। तो एलसीएम यहाँ पे क्या आएगा, ट्वेंटी। टेन से ट्वेंटी को डिवाइड किए टू टाइम्स हो जाएगा, टू से सेवन को मल्टीप्लाई किए फोर्टीन, और यहाँ पे ट्वेंटी से ट्वेंटी को डिवाइड किए वन, वन से सेवन को मल्टीप्लाई किए सेवन। क्या मिल गया हमको यहाँ पे, सेवन अपॉन ट्वेंटी। ये तो डिवाइड नहीं हो सकता है, तो ये हमको वैल्यू दे दिया किसका, x minus y minus z का। अब हम यहाँ पे तुरंत नोट करेंगे नेक्स्ट जो कि हमको निकालना है x minus y minus z. Okay, तो आइए इसका हम वैल्यू पहले पुट कर लें। तो x का वैल्यू हमारे पास है वन अपॉन टेन और माइनस वाई का वैल्यू हमारे पास है माइनस थ्री अपॉन फाइव और z का वैल्यू है सेवन अपॉन ट्वेंटी। तो सेवन अपॉन ट्वेंटी नोट किए। अब फिर से आप यहाँ पे नोट कीजिए, हमको पहला काम क्या करना पड़ेगा, ब्रैकेट के अंदर जो है पहले उसको सॉल्व करना है। ओके, तो आइए हम पहले ब्रैकेट का काम कर लेते हैं। तो अभी वन अपॉन टेन को रहने दीजिए, माइनस आप ब्रैकेट यहाँ पुट कर लीजिए, फाइव और ट्वेंटी का एलसीएम क्या मिल जाएगा, ट्वेंटी मिल जाएगा। तो ट्वेंटी आप यहाँ पे नोट कर लिए। फाइव से ट्वेंटी को डिवाइड किए कितना आएगा, फोर। फोर से आप थ्री को मल्टीप्लाई किए तो ट्वेल्व, चूँकि ये माइनस में है तो आप यहाँ पे माइनस पुट कर लें। फिर यहाँ पे माइनस दे दीजिए, ट्वेंटी को ट्वेंटी से डिवाइड किए वन, वन से सेवन को मल्टीप्लाई किए सेवन। ओके, नेक्स्ट देखिए आपको यहाँ पे नोट करना है वन अपॉन टेन और माइनस अभी रहने दीजिए। अभी देखिए ये दोनों के दोनों क्या है ना, माइनस है, माइनस में ट्वेल्व है और माइनस में सेवन है, तो दोनों क्या होंगे, ऐड हो जाएंगे। तो ऐड होने के बाद क्या मिल जाएगा आपको, माइनस में नाइनटीन अपॉन ट्वेंटी। ओके, ये हो गया। आप देख लीजिए आपको क्या करना पड़ेगा, इस ब्रैकेट को हटाना पड़ेगा। तो ब्रैकेट को हटाने के लिए क्या करेंगे, ये जो माइनस है इस माइनस से आपको माइनस को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो वन अपॉन टेन और ये माइनस और माइनस मल्टीप्लाई के प्लस हो जाएगा और ये हो गया नाइनटीन अपॉन ट्वेंटी। ओके, अब आपका ब्रैकेट यहाँ पे क्या हो चुका है ना, ब्रेक हो चुका है। तो अब आप क्या करेंगे, एलसीएम लेंगे तो टेन और ट्वेंटी का एलसीएम क्या होगा, ट्वेंटी होगा। टेन से ट्वेंटी को डिवाइड किए टू, टू से वन को मल्टीप्लाई कर लिए टू, ट्वेंटी से ट्वेंटी को डिवाइड किए वन, वन से नाइनटीन को मल्टीप्लाई किए नाइनटीन, नाइनटीन और टू को आप ऐड कर लिए तो क्या मिल जाता है, ट्वेंटी वन अपॉन ट्वेंटी। आप देख सकते हैं दोनों का वैल्यू सेम नहीं है। ओके, तो हम क्या नोट करेंगे, no they are not equal. यहाँ पे बोला गया था कि आर दे इक्वल, तो हम नोट करेंगे no they are not equal. Okay, तो हम लोग यहाँ पे लास्ट में नोट करेंगे no they are not equal. Okay, और इस तरह से हम लोग यहाँ पे सॉल्व कर लेते हैं Worksheet 2 के सारे questions को। So I hope this video lesson is helpful for you. So like this video and share with others and do some comments. Also do subscribe my YouTube channel and hit the bell icon to get the notification of upcoming videos. Thanks for watching. Have a glorious day ahead.